अब देखो यार नेक्स्ट ट्रिक, ठीक है। मान लो अगर ये क्वेश्चन है हमारे सामने, if alpha beta are zeros of this polynomial, एक पॉलिनोमियल दे रखा है, अल्फा बीटा उसका जीरो है, find the value of one by alpha plus one by beta. Video pause करो, बताओ कितना समय लगेगा तुम्हें इसको करने में, ठीक है, खुद से करो, बहुत ईजी है, मुश्किल से एक डेढ़ मिनट लगना चाहिए, लेकिन मात्र एक सेकंड के अंदर इसका हम लोग आंसर दे सकते हैं। कैसे? One by alpha plus one by beta हम डायरेक्ट बोल सकते हैं is equal to minus six by two, और कट के आ गया माइनस सिक्स बाई टू हमने किया और ये आ गया माइनस थ्री, ये रहा इसका। तो भाई कितना टाइम लगा, कैसे किया, अब ये समझो। तो देखो जैसे हमने याद कर रखा है ना कि sum of root alpha plus beta, ये हम लोग को पता है। अगर हमसे डायरेक्ट अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू पूछता तो हम डायरेक्ट बता देते कि नहीं, माइनस बी बाई ए, ठीक है, minus coefficient of x by coefficient of x by coefficient of x square. Alpha beta क्या होता है, सी बाई ए। उसी तरह से यार, उसी तरीके से one by alpha plus one by beta का वैल्यू होता है minus b by c, and ये बहुत कॉमन है, इसको याद करके रखो, ठीक है। वन बाई अल्फा, ये क्या लिखा हुआ है, sum of reciprocal of root, ये है सम ऑफ रूट, ये है प्रोडक्ट ऑफ रूट, और ये है sum of reciprocal of root, और एंड ये बहुत कॉमन है यार, कई बार पूछ देता है। तो है तो बहुत सिंपल, एक डेढ़ मिनट में तुम बना दोगे, लेकिन इसको एक सेकंड के अंदर बनाया जा सकता है अगर तुम इस बात को ध्यान रखो कि sum of reciprocal of root क्या होता है, माइनस बी बाई सी। जो पिछला ट्रिक हमने डिस्कस किया था उसमें था roots are reciprocal of each other, और ये है sum of reciprocal of root, तो ये होता है माइनस बी बाई सी। तो अब अगर तुम्हें ये बात पहले से पता रहती या ध्यान में रहता तो तुम देखते यार ये तो sum of reciprocal of root लिखा हुआ है, sum of reciprocal of root क्या होगा, तो भैया ये होगा minus b by c, and minus b के जगह पे क्या है सिक्स और सी के जगह पे है टू, तो कट गया, ये हो जाता माइनस थ्री, ठीक है। डायरेक्ट अभी कैसे हुआ ये भी बता देते हैं। और अगर तुम्हें ये नहीं पता रहता, अगर ये बात तुम्हें नहीं पता है, तब तुम फिर इसको कैसे करने वाले थे, देखो तब तुम क्या करते कि तब तुम करते भैया हमें निकालना है one by alpha plus one by beta, तो चलो एलसीएम ले लो, तो ये बन जाएगा beta plus alpha by alpha beta, ठीक है। और इसके बाद क्या करते कि अब हमें जरूरत है किसका, अल्फा प्लस बीटा का, तो यहां से तुम देखते कि भैया अल्फा बीटा क्या था, अल्फा बीटा इसका जीरोस था, तो तुम यहां से निकाल लेते अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू क्या हो जाएगा माइनस बी बाई ए, तो माइनस सिक्स बाई वन मतलब माइनस सिक्स, ठीक है। फिर निकालते कि अल्फा बीटा का वैल्यू क्या होगा, c by a, two by one मतलब ये आ गया टू। फिर यहाँ पे पुट करते कि अल्फा प्लस बीटा का वैल्यू कितना हो गया माइनस सिक्स, अल्फा बीटा का वैल्यू कितना हो गया टू, और ये कट के आ जाता माइनस थ्री। देखो आता घूम फिर के वही, लेकिन अगर हम याद रखें कि माइनस बी बाई सी तो हम तुरंत कर सकते हैं। अब ये माइनस बी बाई सी आया कहां से, इसको भी समझ लो। देखो माइनस बी बाई सी कैसे आया, थोड़ा सा इसको समझ लो। देखो एक नॉर्मल पॉलिनोमियल है a x square plus b x plus c, a b c की जगह पे कुछ भी हो सकता है, ठीक है। अल्फा बीटा इसका जीरोस है, हमें फाइंड क्या करना है one by alpha plus one by beta, ठीक है। तो हम इसका एलसीएम ले लेंगे, क्या हो जाएगा beta plus alpha by alpha beta. अब देखो अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, हमें पता है कि अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, minus b by a, and alpha beta क्या होता है, ये होता है सी बाई ए। अगर एक नॉर्मल पॉलिनोमियल दे रखा है तो अल्फा प्लस बीटा क्या हो जाएगा, minus b by a, alpha beta c by a. तो अब देखो अल्फा प्लस बीटा के बदले हम क्या लिख देंगे, minus b by a divided by alpha beta के बदले क्या लिख देंगे, सी बाई ए। तो ये ए और ए कैंसिल हो जाएगा, तो क्या बचा, माइनस बी बाई सी आ गया ना। One by alpha plus one by beta is equal to minus b by c. तो अगर इस चीज को तुम याद रखते हो, one by alpha plus one by beta, मतलब सम लैंग्वेज के टर्म्स में बोले तो sum of reciprocal of root वो किसके बराबर होता है, माइनस बी बाई सी। तो दो तो तुमने याद कर रखा है, एक और याद कर लो यार, इससे बहुत बेनिफिट होगा, ठीक है। तो अब देखो अगर अब तुम पहचान लोगे तुरंत one by alpha plus one by beta minus b by c, और तुरंत इसका आंसर दे दोगे। एक क्वेश्चन और ले लेते हैं यार प्रैक्टिस के लिए। देखो if alpha beta are zeros of this polynomial find one by alpha plus one by beta. जैसे अब हमें दिखा गया one by alpha plus one by beta, तो हमें तो कुछ नहीं करना, हमें पता है कि direct minus b by c होता है, ठीक है। तो माइनस बी की जगह पे क्या है सेवन, सी की जगह पे क्या है फाइव रूट टू, तो ये आ गया minus seven upon five root two. एक क्वेश्चन और करो, if alpha beta are zeros of this polynomial find the sum of reciprocal of root, find the sum of reci। तो अब देखो कोई बच्चा हो सकता है यहाँ कंफ्यूज कर जाए, लैंग्वेज के फॉर्म में लिख दिया है, तो sum of reciprocal of root का मतलब क्या है, रूट्स क्या है अल्फा बीटा, तो सम निकालना है, किसका सम, रेसिप्रोकल ऑफ रूट का। तो रेसिप्रोकल ऑफ रूट क्या हो जाएगा, one by alpha plus one by beta. देखा जाए तो हमें यही फाइंड करना है, and one by alpha plus one by beta क्या होता है, is equal to minus b by c. तो माइनस टू रूट सिक्स, तो ये माइनस माइनस मिलके प्लस हो जाएगा, और by c two, two two cancel हो गया, ये क्या आ गया रूट सिक्स, ये रहा, ठीक है। तो एक दो क्वेश्चन और देख लेते हैं। हम्म, यहाँ पे देखो in quadratic polynomial product of root is equal to sum of reciprocal of root, ठीक है। जो इस पॉलिनोमियल का जो प्रोडक्ट ऑफ रूट है वो किसके बराबर है, sum of reciprocal of root के बराबर। तो बताओ चारों में से कौन सा ऑप्शन करेक्ट है, ठीक है। तो अब देखो प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या होता है, इस पॉलिनोमियल के लिए प्रोडक्ट ऑफ रूट क्या हो जाएगा, c by a is equal to, वो किसके बराबर है, sum of reciprocal of root, और sum of reciprocal of root हमें पता है क्या होता है, माइनस बी बाई सी। ये तुम्हें याद रखना पड़ेगा, इसको लिख लो कहीं अलग से, ठीक है। Sum of reciprocal of root क्या होता है, माइनस बी बाई सी। अगर नहीं पता होता तुम पहले पूरा सॉल्व करते निकालते, अब क्रॉस मल्टीप्लाई कर दोगे, c square is equal to minus a b हो गया, ये उठ के इधर आ जाएगा, c square plus a b is equal to zero. देखो c square plus a b is equal to zero, ठीक है। एक और क्वेश्चन देखो, इसके बाद दे रखा है in quadratic polynomial sum of reciprocal of root is minus two by three. इस बार sum of reciprocal of root का वैल्यू दे रखा है माइनस टू बाई थ्री, ठीक है। और हमें पता है कि sum of reciprocal of root क्या होता है, माइनस बी बाई सी, मतलब minus of minus four by k, ठीक है, minus of minus four by k, ये आ गया sum of reciprocal of root, और वो किसके बराबर है, माइनस टू बाई थ्री के बराबर, माइनस टू बाई थ्री। तो ये माइनस माइनस तो प्लस बन गया, four by k is equal to minus two by three, cross multiply कर देंगे, four into three by minus two is equal to k, two से कट गया टू बार में, तीन दूनी छः माइनस छः, तो के का वैल्यू क्या आ गया, k is equal to minus six, ठीक है। तो <clears throat> इससे यार बहुत बेनिफिट होगा अगर तुम इस बात को ध्यान में रखते हो, तो जो sum of reciprocal of root वाला है ना, वहां पे तुम्हारा काफी हेल्प हो जाएगा। In quadratic polynomial if sum of reciprocal of root is minus seven by three, again sum of reciprocal of root दे रखा है, और sum of reciprocal of root क्या हो जाएगा, माइनस बी बाई सी, तो माइनस बी के जगह पे क्या है के, सी के जगह पे क्या है minus three is equal to minus seven by three, ठीक है। तो देखो थ्री थ्री गया, ये माइनस माइनस गया, के इज इक्वल टू क्या आ गया माइनस सेवन, ठीक है। तो आई होप कि समझ में आ गया होगा ये चीज, ठीक है। तो इसको नोट करके रख लो, sum of reciprocal of root क्या होता है माइनस बी बाई सी, ठीक है। आगे डिस्कस करेंगे अगले वीडियो में, ठीक है। ये कुछ क्वेश्चन, तो अगेन वीडियो पॉज करो एंड स्क्रीनशॉट लो और देखो कि कितना टाइम लगता है, ठीक है। फिर अगेन इसको भी हम लोग मात्र एक सेकेंड के अंदर करने वाले हैं ये सारा क्वेश्चन भी, ठीक है। चलो बाय बाय, इस वीडियो में इतना ही।